Hello guys, welcome back to my YouTube channel Geography Guru. In the series of NCERT Geography, today we are here with the fourth episode of class 11th Geography chapter number 7 Landforms and Their Evolution, भूआकृतियाँ तथा उनका विकास। इस चैप्टर में हम पढ़ रहे हैं Geomorphic Agents के बारे में। हम पढ़ रहे हैं नदी के बारे में, हिम नदी के बारे में, भूजल के बारे में, पवनों के बारे में, समुद्री लहरों के बारे में। ये सभी Geomorphic Agents कहलाते हैं। अभी तक के हमारे जो थ्री एपिसोड हुए हैं उसमें हमने डिस्कस किया नदी, हिम नदी और भूजल है वो किस प्रकार की स्थलाकृतियों का निर्माण करते हैं। कोई भी एजेंट हो वो दो प्रकार की स्थलाकृतियों का निर्माण करते हैं, इरोजनल Landforms और दूसरा डिपोजनल Landforms, यानी कि अपरदन के कारण और दूसरा जमाव के कारण स्थलाकृतियां बनती हैं। आज के एपिसोड में हम बात करने वाले हैं, हम बात करेंगे समुद्री लहरों के बारे में, यानी कि समुद्री लहरें वो किस प्रकार की स्थलाकृतियां बनाती हैं। तो अब समुद्री लहरें उनके पास जो मुख्य बल होता है वो है पवनें। पवन के प्रहार के कारण सागर तल से ऊपर उठने वाली जो तरंगें होती हैं उनको हम लहरें बोलते हैं। अब ये लहरें हैं वो तीन प्रकार के कार्य करती है, अपरदन, दूसरा परिवहन और उसके बाद निक्षेपण। अपरदन है वो जल गति क्रिया से किया जाता है, यानी जल की गति है वो काफ़ी ज़्यादा होती है, उस स्पीड के कारण अपरदन होता है। अपघर्षण के कारण होता है। अपघर्षण हम पहले पढ़ चुके हैं कि जो कंकड़ पत्थर इत्यादि होते हैं वही फिर औजार का कार्य करते हैं और अपरदन कार्य और तेज हो जाता है। शनि घर्षण में जो कंकड़ पत्थर है जिनका अपरदन किया गया था वही आपस में टकरा करके चूर्ण या महीन होते जाते हैं और जलीय दाब, जल की मात्रा जितनी अधिक होती है उसके कारण भी अपरदन होता है। तो इस तरीके से इन विधियों से, इन मेथड से समुद्री लहरें वो अपरदन करती है और उसके बाद परिवहन होता है और परिवहन के बाद निक्षेपण होता है। अब तीनों कार्यों के दौरान दो प्रकार की आकृतियां मुख्य तौर पर बनती है, डिपोजनल यानी अपरदनात्मक और निक्षेपणात्मक, यानी कि पहली इरोजनल और दूसरी डिपोजनल। दो प्रकार की आकृतियां बनती है जिनके बारे में हम पढ़ेंगे। तो पहले हम बात करेंगे इरोजनल Landforms की। इरोजनल Landforms में सबसे पहले सी क्लिफ, भृगु। ये समुद्री तटवर्ती इलाकों में तब बनता है जब समुद्री लहरों के लगातार टकराव के कारण चट्टानों का निचला भाग है वो अपरदित हो जाता है, जबकि ऊपरी भाग है वो अपरदित नहीं होता। डायग्राम में देखिए कैसे होता है कि यहाँ ये चट्टान है तो समुद्र की लहरें कहाँ टकरा रही है, यहाँ पे टकरा रही है, बार बार इस इलाके में टकरा रही है और इसके कारण यहाँ पर अपरदन हो गया। ये इलाका, ये जो एरिया है वो पीछे हट गया यहाँ से चट्टान के टकराव अपरदन के कारण, और ऊपर का भाग है वो बाहर निकला हुआ रहता है। तो इस लैंडफॉर्म को हम क्या बोलेंगे, हम सी क्लिफ कहते हैं इसको। ओके, क्योंकि यहाँ पे टकरा रही तो अपरदन नीचे की तरफ अधिक हो रहा है जबकि ऊपर की तरफ अपरदन नहीं हो रहा है, तो इसलिए इस प्रकार की आकृतियां बनती हैं। तो इसे हम सी क्लिफ या भृगु बोलते हैं। दूसरा है कंदरा, सी केव्स।
सी केव्स, जिसे आप समुद्री गुफा भी कह सकते हैं। समुद्री गुफा कब बनती है कि तटवर्ती भागों में लहर के कारण निर्मित खांचों के लगातार कटाव होने समुद्री गुफाएं बनती है। डायग्राम में देखिए, यहाँ पे ये समुद्री गुफा है। ऐसा कब होता है? जब चट्टानें हैं वो कहीं पर उनमें दरारें हैं, या कहीं पर मुलायम चट्टान है, या कहीं पर कोई खांचा है, तो वहाँ पर लगातार जल है, उसके कारण वो खांचा, वो दरारें चौड़ी होती जाती है और इससे लंबे समय के बाद गुफाएं बन जाती है, जिसे सी केव्स बोलते हैं। तो ये गुफा है वो ज़रूरी नहीं कि सिर्फ यहाँ पे विजिबल इतनी हो, इनकी लंबाई बहुत अधिक कई सौ मीटर तक भी हो सकती है। तो ये होती है समुद्री गुफाएं या फिर कंदराएं। तीसरा होता है ब्लो होल्स, वात छिद्र बहुत इंपॉर्टेंट है ये आपके वन मार्क्स के लिए, कंपटीशन एग्जामिनेशन के लिए भी। जब तटवर्ती जो गुफा है, समुद्री गुफा है या कंदरा है, उसकी छत पर ज्वारीय तरंगे छेद कर देती है तो उसे वात छिद्र बोलते हैं। ब्लो होल्स यहाँ दिखाई दे रहा है आपको, ये यहाँ पे गुफा का भाग है जो हम मान लेते हैं कि यहाँ तक फैला हुआ, उसकी छत के ऊपर जब होल हो जाता है, होल हो गया। ये होल कैसे हुआ कि यहाँ पे चट्टानें हैं वो मुलायम रही थी और लगातार पानी टकराता रहा है गुफा के अंदर, तो जहाँ से मुलायम चट्टानें थी, कमज़ोर थी, वहाँ पर एक छिद्र हो गया और छिद्र हो गया तो जब भी लहरें टकराएगी तो यहाँ से पानी पूरे प्रेशर के साथ ऊपर निकलेगा और प्रेशर के साथ निकलने के साथ साथ यहाँ पर आवाज़ भी करेगा, इसलिए इसको ब्लो होल्स बोला जाता है। एक अलग प्रकार की तेज़ आवाज़ आती है, सीटी की तरह आवाज़ आती है, तो ये ब्लो होल होता है। तो ये वात छिद्र है, ये गुफा का ही एक भाग होता है। यहाँ पे ये दिखाई दे रहा है, ये वात छिद्र है, यानी जब गुफा का पानी है टकराएगा तो इससे वो स्पीड के साथ ऊपर निकलेगा, साथ ही साथ क्योंकि हवा भरी होती है वो भी निकलती है, तो इसके कारण आवाज़ पैदा होती है। फोर्थ है मेहराब। समुद्र तट पर दोनों ओर से बनने वाली गुफाओं के आपस में मिल जाने से मेहराब की रचना होती है। इसको हम सी आर्क बोल सकते हैं, पुल की तरह होता है। ये देखिए यहाँ पर इस प्रकार की आकृति है। तो यहाँ पर इस साइड से गुफा का निर्माण हुआ होगा, दूसरी साइड से भी गुफा का निर्माण होगा हुआ होगा। जब दोनों आपस में मिल गए तो इसकी आकृति को हम आर पार जो ब्रिज टाइप की आकृति बन गई तो इसे हम मेहराब बोलेंगे, सी आर्क बोलेंगे। सी स्टैक्स क्या होते हैं? सी स्टैक्स मेहराब की छत टूटने से निर्मित जो स्तंभ रह जाएगा वो उसे हम सी स्टेक्स या गुहा स्तंभ बोलेंगे। ये सी स्टेक्स हैं। अब वहाँ वापस जाते हैं हम पिछले डायग्राम के ऊपर। यहाँ देखिए कि ये जो मेहराब है, अगर इसकी छत टूट गई है, यहाँ से हमने तोड़ दी, ये जो स्टेक रह गया, स्तंभ रह गया, उसे हम सी स्टेक बोलेंगे। ये भी सी स्टेक है, यहाँ पर भी कभी छत रही होगी, तो इन्हें हम सी स्टेक का नाम देते हैं। सी स्टेक्स अगर पानी में डूबा हो तब उसे स्टम्प्स कहा जाता है। यहाँ आपको विजिबल नहीं है, लेकिन अगर यहाँ पे मान लीजिए कि आसपास सी स्टेक्स है वो पानी में डूब जाए तो उसको हम स्टम्प्स का नाम देंगे। उसके बाद है तरंग घर्षित वेदिका, wave cut platform. Wave cut platform क्या होता है कि भृगु के निरंतर पीछे हटने से एक चबूतरा बनता है, उस चबूतरे को हम वेव कट प्लेटफॉर्म बोलते हैं। अब इसको समझने के लिए हम दोबारा वापस बैक जाएंगे, उसी डायग्राम के ऊपर जा रहे हैं। यहाँ पहला जो हमने भृगु का किया था, यहाँ देखिए ये भृगु है, ओके, तो ये भृगु है। अब लगातार यहाँ कटाव होने के कारण ये समुद्री लहरें जब तेज़ होती है तब वो यहाँ तक पहुँचेगा, अदरवाइज वो पानी का लेवल यहाँ तक रहता है। तो ये एक प्लेटफॉर्म बन जाता है, यहाँ पर ये प्लेटफॉर्म बन जाता है, इसे वेव्स कट प्लेटफॉर्म बोलते हैं। तो ये आकृति भी समुद्र जो लहरें हैं उनके अपरदन के कारण बनती है। चलिए थोड़ा आगे बढ़ते हैं, हम बात करेंगे निक्षेपणात्मक यानी कि डिपोसनल Landforms कौन सी होती है। उससे पहले यहाँ पर भी ये सारी आकृतियाँ दी गई है, जहाँ पे आप देख सकते हो ये केव्स दी गई है, ये आर्क दिया गया है, आर पार जब हो जाती है गुफाएं मिल जाती है, स्टेक दिया गया है, और जब पानी में डूब जाता है तो उसको हम स्टम्प्स बोलते हैं। अब है डिपोसनल Landforms यानी समुद्री पानी है वो अपरदन के बाद जो भी मलबा होता है उसका परिवहन किया जाता है और कहीं ना कहीं उसका जमाव किया जाता है। जब जमाव किया जाता है तो उससे भी कुछ आकृतियाँ बनती हैं, उनमें से पहली है बीच। बीच से आप परिचित होंगे, ज्योग्राफिकल हिंदी वर्ड है, पुलिन है, शायद समझ में ना आए, बीच कहते ही आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। समुद्र या सागर तट के सहारे लहरों द्वारा मलबे के निक्षेपण से पुलिन का निर्माण होता है, यानी कि जब तेज़ लहरें आती है तो पानी यहाँ तक पहुँच जाता है, अदरवाइज वो पानी है पीछे रहता है। तो इस प्रकार की जो आकृतियाँ हैं उसे हम बीच बोलते हैं। उसके बाद दूसरी है स्पिट अर्थ। स्पिट अर्थ क्या होती है? लहरों द्वारा सागर की ओर जिह्वा के रूप में किया गया निक्षेपण स्पिट कहलाता है, कि यानी समुद्र की तरफ यहाँ आपको दिखाई देगा स्पिट, जैसे ये आकृति है तो ये आकृति स्पिट बैरियर स्पिट है। अगर इसी टाइप से ये आगे की तरफ जीवा की तरह जमाव हो जाए तो ये स्पिट कहलाएगा। तीसरा है रोधिका, सैंड बार। ये भी डिपोसनल वर्क के कारण बनती है। Landforms की तरंग या धाराओं द्वारा निक्षेपित कटक या बांध को रोधिका बोलते हैं, इसको सैंड बार का नाम दिया जाता है। यानी जब बांध बन जाता है, ये बे बैरियर है या सैंड बार है। ये भी इसी प्रकार की आकृति है जिसमें डिपोसनल वर्क है उसके कारण बनती है। उसके बाद है बैरियर, अपतट रोधिका, ये भी सैंड बार की तरह ही है। सैंड बार बे बैरियर है, ये दो भागों को जोड़े हुए है, आगे की तरफ पानी वो आसानी से नहीं जा पा रहा है। तो अपतट रोधिका तट से दूर किंतु उसके समानांतर बनी दीवार या बांध को हम अपतट रोधिका कहते हैं। उसके बाद हुक है, स्पिट। आपको समझ में आएगा स्पिट क्या होता है, जीवा के आकार में ये समुद्री तट है और उसमें आगे की तरफ जमा हो गया। अब ये जमाव है जब मुड़ जाता है ऐसे हुक के आकार में तो उसे हम हुक बोलते हैं, आधे चांद के आकार में। उसके बाद लूप होती है। लूप क्या होता है, जब ये हुक मुड़ा हुआ हुक था यहाँ से ये आपस में वापस मिल जाता है ऐसे, तो उसे हम लूप नुमा आकृति बोलते हैं या लूप बोलते हैं। तो ये भी डिपोसनल वर्क के कारण बनती है। संयोजक रोधिका क्या होती है, जो दो द्वीप हैं उनके बीच में अगर बांध या दीवार बन जाए तो उसे हम संयोजक रोधिका कहेंगे। तो ये भी एक डिपोसनल लैंडफॉर्म है। लेगून क्या होती है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। लेगून के बारे में आप पढ़ते आ रहे हो। किसी खाड़ी के दोनों छोर निक्षेपित दीवार या बांध से जुड़ जाते हैं। किसी खाड़ी है उसके दोनों छोर जब किसी निक्षेपित दीवार के कारण या बांध के कारण, डिपोसनल वर्क के कारण जुड़ जाते हैं तो उस दीवार को खाड़ी रोधिका कहेंगे और बंद जो खाड़ी है उसे हम लेगून कहेंगे। लेगून यहाँ पे ही आपको दिखाई दे रही है, जैसे ये लेगून से, ये लेगून झील है, चिल्का झील है वो लेगून झील है। उड़ीसा आंध्र प्रदेश के तट पे इस प्रकार की लेगून्स पाई जाती है। यानी ये समुद्र के खारे पानी की झील होती है जो समुद्र का ही भाग थी, सागर का ही भाग होते हैं, लेकिन बाद में यहाँ पर डिपोसनल वर्क के कारण एक बांध बन जाता है और ये भाग अलग हो जाता है और एक झील बन जाती है, इसे लेगून्स बोलते हैं। ये यहाँ एक बार और यहाँ देखिए टोम्बोलो भी एक आकृति होती है। द्वीपों को तट से जोड़ने वाली जो रोधिका है उसको टोम्बोलो कहा जाता है, द्वीप को तट से अगर जोड़ रही है तो ये आकृतियाँ बनती है समुद्री लहरों के डिपोसनल वर्क के कारण। तो ये था हमारा आज का सेशन जिसमें हमने बात की समुद्री लहरें किस प्रकार की आकृतियों का निर्माण करती है। Hopefully you are getting everything and you are getting well also. अच्छे से समझ में आ रहा होगा, अच्छे से कर रहे होंगे, पढ़ रहे होंगे, ऐसे ही पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। Thank you, bye bye, have a nice day.